एक दो लाइन से मैं अन्रोडियोस करूँगा यूँ यादों का मुहताज हूँ क्यूँ इश्क ना होते वे भी आशिक मिजाज हूँ सबसे पहले मेरा ट्रांजिशन होगा मुहबब से लेके ब्रेक अप तक का सफर तो पहले मुहबबद भर इशारी और पोईटरी यह सुन लजे एदिल आज करा देना उनसे प्यार थोड़ा अकलमन बन बना देना उनके जिक्रों का हिस्सदार एदिल अब इतना भी सक्त ना बन अब इतना ना करा इंतिजार जरा सा वक्त दे होगा तुझे भी उनके प्यार एदिल बता मुझे आज खामोश क्यों है आज इतना मधोश क्यों है मान भी लेना कि हुआ है तुझे भी उनसे प्यार एदिल तो यह महबद भरी पोईटरी अब हम आतने हैं जो आप सब रिलेट कर पाएंगे हर किसी को महबद होती है और आपरी में जो कटता है तो उसके लिए तो अरस किया है रखा क्यों है दर्द सीने में इसे निकाल क्यों नहीं देते कहते हो बड़े अकलमंद हो इस दर्द की दवा क्यों नहीं देते यूँ जो रोक कर बैठे हो ये पल सच बताओ क्या खुश नहीं थे तुमकल ये जो रोक कर बैठे हो ये पल सच बताओ क्या खुश नहीं थे तुमकल तुम्हें चूना तो मेरे लिए जायज नहीं पर क्या मैं तुम्हें दीखने के भी कायल नहीं मालूम है कि तुम्हें आतराज होगा मालूम है कि तुम्हें अत्राज होगा पर तुम्हें क्या लगा कि मेरे पास तुम्हारी तस्वीर भी नहीं आज भीग पड़े हैं मेरे लिबास मेरे अश्क से कशरमिंदा हूं मैं अपने ही इजहारे इश्क से कभी अपनी आखों को आईने में देख हो जाएगा तुम्हें वे इश्क अपने ही वजुद से जैसे कि हुआ था मुझे वे इश्क तेरे ही वजुद से अब थोड़ा ट्रांजिशन दूसरे शेर पर तो ये कुछ अनकही बाते थी जो तुम्हें सुनानी थी पर आज सारी दुनिया को सुनाता हूँ आज अगर अपना हाले दिल कह दो तुम तो देखो कैसे इन दुनियों का मिटाता हूँ आज हूँ तुम्हें बदनाम तेरे नाम से ही आज हूँ तुम्हें बदनाम तेरे नाम से ही लेकिन क्या ये भी कोई गम है जब अपने ही लफजों के सहारे में तेरी ही तारीफिन लोगों को सुनाता हूँ आज अगर अपना हाले दिल कह दो तू तो देखो कैसे इन दूनियों के मिटाता हूँ Thank you very much